Question number 19, a steamer goes down stream from one port to another in 9 hours. It covers the same distance upstream in 10 hours. If the speed of the stream be 1 kilometer per hour, find the speed of the steamer in still water and the distance between the ports. एक पोर्ट दूसरे पोर्ट से कितनी दूर है, एक तो ये डिस्टेंस बतानी है, और दूसरा बताना है हमें कि स्पीड बताइए स्टीमर मतलब वो बोट रुके हुए पानी में कितना चल रही है। तो देखिए इस क्वेश्चन के बेसिक्स ना क्वेश्चन के साथ ही साथ करेंगे। तो मैं आपको बता दूँ कि इसके अंदर एक फॉर्मूला यूज होगा, distance equals to speed into time. अगर आप इस फॉर्मूले को यूज करना जानते हो, क्या distance equals to speed into time, तो आप ये जो डिस्टेंस पूछ रहा है ना वो निकाल सकते हो। ठीक है, फिलहाल इसमें कुछ वर्ड यूज हुए हैं, down stream, up stream, speed of stream, steamer की, तो ये सब हम चीज़ हाथों हाथ आपको बताएँगे। आप बस इधर देखिए ध्यान से, आपको ये समझ में आ जाएगा। आप सबसे पह-, पहले कहें लेट द, पूछा क्या था, find the speed of the steamer in still water, तो इसको ही हम एक्स कर रहे हैं। Let the speed of the steamer, let the speed of the steamer in still water, रुके हुए पानी में जो बोट है उसकी क्या स्पीड है जिसमें इंजन लगा होता है, ठीक है, तो उसको हमने एक्स किलोमीटर पर आवर मान लिया है। अगर मैं आपसे कहूँ स्पीड मुझे बताइए down stream, speed down stream, down stream जानते हो? देखो मैं समझाता हूँ क्या होता है। मान लीजिए ये रिवर है, पानी इधर चल रहा है और आप बोट को ना पानी की डायरेक्शन में लेकर जाओ तो इसको बोलते हैं डाउन स्ट्रीम। अगर पानी की डायरेक्शन से उल्टी डायरेक्शन में लेके जाओगे तो उसको बोलते हैं अप स्ट्रीम। तो जो स्पीड डाउन स्ट्रीम होगा ना उसमें दोनों स्पीड प्लस हो जाएँगी। कौन कौन सी? एक तो स्टिल वाटर में जो स्टीमर चल रहा है वो, और जो पानी की स्पीड है। पानी की स्पीड देखो क्वेश्चन में दे रखी है, the speed of stream, stream मतलब पानी का बहाव, वो 1 किलोमीटर पर आवर है। तो डा-, डाउन स्ट्रीम में दोनों प्लस हो जाएँगे। क्या क्या? स्टीमर की स्पीड प्लस वाटर की स्पीड, दोनों क्या कर दो, प्लस कर दो। अगर मैं स्पीड अप स्ट्रीम पूछूँ तो क्या करोगे, जो हमारा स्टीमर है वो स्पीड, उसमें से माइनस करो वाटर की स्पीड, क्योंकि उल्टी डायरेक्शन में है ना तो माइनस होगा। तो वो कितना हो गया, इतना किलोमीटर पर आवर। अब देखो, अगर मैं पूछूँ आपसे कि steamer down stream ten nine hours चलता है, steamer down stream nine hours चलता है, तो क्या डिस्टेंस चलेगा नाइन आवर्स में? तो मैं यहाँ लिखता हूँ distance covered in nine hours. अच्छा, नाइन आवर्स में ऊपर जाता है या नीचे? देखो नाइन आवर्स में क्या करता है, डाउन स्ट्रीम, ठीक है। तो डिस्टेंस का फॉर्मूला होता है स्पीड इनटू टाइम। स्पीड कितनी है डाउन स्ट्रीम में, स्पीड कितनी है, आप कहोगे एक्स प्लस वन, और टाइम कितना लेता है, नाइन आवर्स। थोड़ा सा इसे सॉल्व कर लो, तो नाइन की एक्स से मल्टीप्लाई करोगे नाइन एक्स, नाइन की वन से करोगे तो प्लस का नाइन। ये आपका पता क्या है, ये वो डिस्टेंस है जो नाइन आवर्स में कैसा चलता है, नाइन आवर्स में कैसे चलता है, डाउन स्ट्रीम। इसी तरीके से आपको डिस्टेंस निकालनी है कवर्ड इन टेन आवर्स, और ये टेन आवर्स कौन सा चलता है, टेन आवर्स कैसे चलता है, अप स्ट्रीम। तो अप स्ट्रीम की स्पीड कितनी है, एक्स माइनस वन, और टाइम कितना लेता है ये, टाइम लेता है टेन, टाइम लेता है टेन, ठीक है। इसको सॉल्व कर लो, इस टेन की मल्टीप्लाई इससे करोगे तो टेन एक्स, इस टेन की मल्टीप्लाई माइनस वन से करोगे तो टेन। अब देखो, चाहे वो डिस्टेंस नाइन आवर्स में चले, चाहे वो डिस्टेंस टेन आवर्स में चले, ये दोनों डिस्टेंस इक्वल होंगी, क्योंकि दो पोर्ट्स की डिस्टेंस सेम है। चाहे इस डायरेक्शन में चले और चाहे इस डायरेक्शन में चले, तो डिस्टेंस तो इक्वल चल रहा है। यानी कि ये जो दोनों आंसर आए हैं ना, इन दोनों आंसर को आप इक्वल रख दो। तो मैं इसको और इसको इक्वल रखता हूँ, तो डिस्टेंस सेम है इसलिए रख रहे हैं, ठीक है। Ten x minus ten is equal to nine x plus nine. Ten x ऐसे ही रहा, नाइन एक्स को इधर लाओगे तो माइनस का nine x, nine as it is है, माइनस का टेन इधर लाओगे तो प्लस का टेन। तो कितने एक्स बचे, एक एक्स, और ये जो नाइन प्लस टेन कितना हो गया, नाइनटीन। तो एक्स क्या था हमारा, एक्स था हमारा ये, ये क्या है, speed of the steamer in still water. तो आप लिखोगे speed of the steamer in still water is कितनी है? 19 किलोमीटर पर आवर। समझ गए? स्टिल वाटर में जो steamer है, मतलब बोट जो है, वो कितनी तेज चलती है रुके हुए पानी में? इतनी तेज। अच्छा, इसने फिर पूछा था हमसे कि डिस्टेंस बिटवीन द पोर्ट्स, तो डिस्टेंस तो सेम रहेगी, तो आप किसी में भी रख दो, चाहे इसमें रख दो चाहे इसमें रख दो, आपका दोनों से आंसर आ जाएगा अगर आप एक्स की वैल्यू पुट करो। मैं किस में रखूं? मैं फर्स्ट में रख देता हूं। तो distance covered in 9 hours इस वाले में रख देते हैं, ठीक है। तो कितनी थी? नाइन एक्स प्लस नाइन था, तो नाइन एक्स की वैल्यू नाइनटीन प्लस नाइन, समझ गए? सॉल्व कर लेते हैं। 19 की मल्टीप्लाई 9 से कर लो, ठीक है। नाइनटीन नाइन ज़ा वन सेवेंटी वन प्लस नाइन, तो कितना हो गया? 180। और ये डिस्टेंस जो है वो किस में चलेगी? क्योंकि यूनिट किलोमीटर पर आवर में थी तो किलोमीटर में आएगा। तो 180 किलोमीटर हमारी डिस्टेंस है और स्पीड हमारी कितनी है? 19 किलोमीटर पर आवर। यही हमारा आंसर है। आई होप आपको समझ में आया होगा। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर।